अब आपको उस होनहार से मिलवाते हैं जिसने मिट्टी से मैजिक किया है। चित्रकारी तो आपने कई देखी होंगी, मगर 17 साल के किशोर ने कुछ ऐसा सोचा जो सबसे अलग है और अद्भुत भी।
अक्सर यही सुना है, रंगों से सजी रंग बिरंगी दुनिया। मगर जरा सोचिए, अगर दुनिया में रंग ही ना हो तो जाहिर है सब मिट्टी सा लगने लगेगा। लेकिन जरा इन तस्वीरों पर नजर दौड़ाइए, ये सब उसी मिट्टी का कमाल है। इन पेंटिंग्स में किसी रंग का इस्तेमाल नहीं हुआ है, मगर तस्वीर ऐसी बनी है मानो बोल उठेंगी। 17 साल के आयुष की ये कलाकारी अद्भुत है। आयुष अपनी चित्रकारी बिना रंगों के करते हैं। मिट्टी, अगरबत्ती, राख और लकड़ी के कोयलों से पेंटिंग बनाते हैं। अब सवाल ये है कि आयुष को ये आइडिया आया कहां से? तो यहाँ भी वही कहावत आती है, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। आयुष जब कक्षा 5 में थे तभी से चित्रकारी का जुनून सवार हुआ, मगर पहाड़ में अच्छे रंग नहीं मिलते थे और जो मिलते थे वो काफी महंगे थे। ऐसे में आयुष ने अपनी माटी को ही अपनी तस्वीर की तकदीर बना दिया।
मैंने धीरे धीरे कई जगहों की मिट्टी इकट्ठा की, अगरबत्ती जो घरों में जलती है उसकी राख इकट्ठा की, लकड़ियाँ जो चूल्हे में जलती है उसका जो काला बच जाता है लास्ट में जो फाइनल प्रोडक्ट बच जाता है उसको मैंने मतलब बारीक पाउडर के रूप में बना के उसका भी यूज किया। तो फर्स्ट तो ये टिपिकल था बनाना क्योंकि रेशियो मैच हुआ नहीं ना वाटर का सॉइल का, बट धीरे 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 प्रैक्टिस करके रेशियो मैच करके उसमें एज अ मतलब उस अपनी पेंटिंग में मिट्टी को ही एज अ कलर यूज़ करने लगा। तो अभी 1 से 1.5 साल के बीच मैं 200 से 250 तक पेंटिंग बना चुका हूँ मिट्टी से।
आयुष ने 12वीं तक की पढ़ाई अपने पैतृक गांव से की। 12वीं के बाद कला के क्षेत्र में बढ़ती रुचि उन्हें Dehradun ले आई। वो Dehradun में अपने मामा मामी के साथ रहकर फाइन आर्ट्स में ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहे हैं। आयुष का सपना है कि पहाड़ की लोक संस्कृति को आगे बढ़ाएं।
आगे जाके मैं आर्ट डायरेक्टर बनना चाहता हूँ। फिर आर्ट डायरेक्टर से ज़्यादा उसमें नहीं, यंग रिटायर होने के बाद अपने Uttarakhand कल्चर के ऊपर मैं अपनी पेंटिंग्स और अपने जो कल्चर है उन्हीं के ऊपर काम करना चाहूँगा एज अ डायरेक्टर।
आयुष के परिजन भी उसकी अनोखी सोच और प्रतिभा देखकर खुश हैं।
मुझे बहुत खुशी है कि ये फ्यूचर में चाहते हैं कि अपनी संस्कृति के ऊपर काम करें और जो ये मिट्टी का जो कंसेप्ट है, इससे क्या हो कि हमारे पहाड़ों में जो बच्चे जो है बाहर आने में हिचकते हैं या जिनकी फाइनेंशियल पोजीशन इतनी अच्छी नहीं होती है, कि हम जो है कुछ करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी सीख होगी और हो सकता है कि कई बच्चों को फ्यूचर बनाने में इसमें मदद मिलेगी।
तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये रात के टाइम बनाता है और मतलब ऐसा बनाता है ना, हमको हमारे सामने एक्चुअल में नहीं बनाता। अब बीच में मैं इसके पीछे पड़ी थी, मैंने कहा चल यार मेरे सामने भी बना, लेकिन जब इसने मेरे सामने बनाया तो बहुत अच्छा लगा मुझे और बहुत मतलब अच्छा एंजॉय भी किया मैंने और थोड़ा हैरान भी हुई कि देखो मतलब मिट्टी से हम कितना अच्छी पेंटिंग कर सकते हैं।
आयुष का सपना है कि वो अपने पहाड़ को पहले की तरह गुलजार देखे, लोग अपनी माटी से दोबारा जुड़े। 17 साल के आयुष के मन में अपने पहाड़ के लिए जो पीड़ा है वो उसकी पेंटिंग्स में भी झलकती है।
आपने मिट्टी से बने हुए खिलौने जरूर देखे होंगे, लेकिन पहली बार मिट्टी से भी पेंटिंग बनाई जा सकती है, ये दिखाया है करके आयुष बिष्ट ने। आयुष बिष्ट का सपना है कि वो पहाड़ के लोगों को पहाड़ की मिट्टी से अपनी कलाकारी से जोड़ सके। कैमरामैन सोहन Singh परमार के साथ संदीप गुसाई, जी मीडिया, Dehradun.